Om Shanti. आज 26 अगस्त 2020 की murli में बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाबा आए हैं तुम्हें किंग ऑफ फ्लावर बनाने, इसलिए विकारों की कोई भी बदबू नहीं होनी चाहिए। Aaj Ki Murli का प्रश्न है, विकारों का अंश समाप्त करने के लिए कौन सा पुरुषार्थ करना है? उत्तर है, निरंतर अंतर्मुखी बन रहने का पुरुषार्थ करो। अंतर्मुख अर्थात सेकंड में शरीर से डिटैच। इस दुनिया की सुध-बुध बिल्कुल भूल जाएं। एक सेकंड में ऊपर जाना और आना। इस अभ्यास से विकारों का अंश समाप्त हो जाएगा। कर्म करते करते बीच बीच में अंतर्मुखी हो जाओ। ऐसा लगे जैसे बिल्कुल सन्नाटा है, कोई भी चुरपुर नहीं। यह सृष्टि तो जैसे है ही नहीं। अब सुनते हैं murli विस्तार से। Om shanti. यहाँ हर एक को बिठाया जाता है कि अशरीरी हो, बाप की याद में बैठो, और साथ साथ यह जो षष्ठी चक्र है उनको भी याद करो। मनुष्य चौरासी के चक्र को समझते नहीं हैं, समझेंगे ही नहीं। जो चौरासी का चक्र लगाते हैं वही समझने आएंगे। तुमको यही याद करना चाहिए, हमको स्वदर्शन चक्र कहा जाता है, इनको स्वदर्शन चक्र कहा जाता है, जिससे आसुरी ख्यालात खत्म हो जाएंगे। ऐसे नहीं कि कोई असुर बैठे हैं जिनका गला कट जाएगा। मनुष्य स्वदर्शन चक्र का भी अर्थ नहीं समझते। यह ज्ञान तुम बच्चों को यहाँ मिलता है। कमल फूल समान ग्रस्त व्यवहार में रह पवित्र बनो। भगवानुवाच है ना। यह एक जन्म पवित्र बनने से भविष्य 21 जन्म तुम पवित्र दुनिया का मालिक बनेंगे। सतयुग को कहा जाता है शिवालय, कलयुग है वैश्यालय। यह दुनिया बदलती है। भारत की ही बात है, औरों की बात में जाना ही नहीं चाहिए। बोले जानवरों का क्या होगा और धर्मों का क्या होगा? ये पूछते हैं ना प्रश्न, भाई जानवरों का क्या होगा, दूसरे धर्मों का क्या होगा? बोलो पहले अपना तो समझो, पीछे औरों की बात। भारतवासी ही अपने धर्म को भूल दुखी हुए हैं। भारत में ही पुकारते हैं, तुम मात पिता हम बालक तेरे। विलायत में मात पिता अक्सर नहीं कहते, वह सिर्फ गॉड फादर कहते हैं। वहां भगवान को क्या गॉड फादर बोलते हैं ना सबको, मात पिता अक्सर ही नहीं है वहां। बरोबर भारत में ही सुख घनेरे थे, भारत स्वर्ग था, यह भी तुम जानते हो। बाप आकर कांटों को फूल बनाते हैं, बाप को बागवान कहते हैं, बुलाते हैं आकर कांटों को फूल बनाओ।
बाप फूलों का बगीचा बनाते हैं, माया फिर कांटों का जंगल बनाती है। मनुष्य तो कह देते हैं ईश्वर तेरी माया बड़ी प्रबल है, न ईश्वर को न माया को समझते हैं। कोई ने अक्सर कहा बस रिपीट करते रहते हैं, पढ़ा पढ़ाया रिपीट कर दिया, समझते कुछ भी नहीं, अर्थ कुछ नहीं। तुम बच्चे समझते हो यह ड्रामा का खेल है, राम राज्य का और रावण राज्य का, राम राज्य का और रावण राज्य का। राम राज्य में सुख, रावण राज्य में है दुख। यहाँ की ही बात है, यह कोई प्रभु की माया नहीं है। माया कहा जाता है पांच विकारों को, जिसको रावण कहते हैं। बाकी मनुष्य तो पुनर्जन्म ले चौरासी के चक्र में आते हैं। सतोगुणी से तमो प्रधान बनना है। इस समय सब विकार से पैदा होते हैं, इसलिए विकारी कहा जाता है। नाम भी है विशेष दुनिया, फिर वाइसलेस दुनिया, अर्थात पुरानी दुनिया से नई कैसे बनती है। ये बात होती है ना, विशेष दुनिया और फिर वाइसलेस दुनिया, अर्थात पुरानी दुनिया से नई कैसे बनती है। यह तो समझने की कॉमन बात है। न्यू वर्ल्ड में पहले हेवन था। बच्चे जानते हैं स्वर्ग की स्थापना करने वाला परम पिता परमात्मा है, उस, उसमें सुख घनेरे हुए हैं। ज्ञान से दिन, भक्ति से रात कैसे होती है, यह भी कोई समझते नहीं है। कहेंगे ब्रह्मा तथा ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मणों का दिन, फिर उन्हीं ब्राह्मणों की रात। दिन और रात यहाँ होता है, यह कोई नहीं समझते। प्रजापिता ब्रह्मा की रात तो जरूर उनके ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मणों की भी रात होगी। आधा कल्प दिन, आधा कल्प रात। अब बाप आए हैं निर्विकारी दुनिया बनाने। बाबा किस लिए आए हैं अब? निर्विकारी दुनिया बनाने। सतयुग में कोई विकार नहीं होंगे। बाप कहते हैं बच्चे काम महाशत्रु है, उन पर जीत पानी है। बाबा सब मुरलियों में कहते हैं काम महाशत्रु है, उस पर जीत पानी है, संपूर्ण निर्विकारी पवित्र बनना है। अपवित्र होने से तुमने पाप बहुत किए हैं, यह है ही पाप आत्माओं की दुनिया। पाप जरूर शरीर के साथ करेंगे, तब पाप आत्मा बनेंगे। देवताओं की पवित्र दुनिया में पाप होता नहीं। यहाँ तुम श्रीमत से श्रेष्ठ पुण्य आत्मा बन रहे हो। श्री श्री 108 की माला है, ऊपर में है फूल, उनको कहेंगे शिव। यह है निराकारी फूल। शिव बाबा निराकारी फूल है ना। फिर साकार में मेल फीमेल है, उनकी माला बनी हुई है। शिव बाबा द्वारा यह पूजन सिमरन लायक बनते हैं।
तुम बच्चे जानते हो बाबा हमको विजय माला का दाना बनाते हैं। हम विश्व पर विजय पा रहे हैं याद के बल से। याद से ही विकर्म विनाश होंगे, फिर तुम सतो प्रधान बन जाएंगे। वो लोग तो बिगर समझ कह देते हैं, प्रभु तेरी माया प्रबल है, किसके पास धन होगा, कहेंगे इनके पास माया बहुत है। वास्तव में माया पांच विकारों को कहा जाता है, जिसको रावण भी कहा जाता है। उन्होंने फिर रावण का चित्र बना दिया है, दस शीश वाला। रावण को कैसा बताते हैं? दस शीश वाला बताते हैं ना। अब चित्र है तो समझाया जाता है। दस शीश का मतलब पांच शीश स्त्री के, पांच शीश पुरुष के। जैसे अंगद के लिए भी दिखाते हैं, उनको रावण ने हिलाया परंतु हिला न सका। रामायण में बताते हैं ना, अंगद को हिला नहीं सकता, अंगद वहां बैठ जाता है, उसके बाद रावण भी उसको नहीं हिला सका। दृष्टांत बना दिए हैं, बाकी कोई चीज है नहीं, ठीक है ना। तो बाप कहते हैं माया तुमको कितना भी हिलाए परंतु तुम स्थिर रहो। रावण, हनुमान, अंगद आदि यह सब दृष्टांत बना दिए हैं, जिनका अर्थ तुम बच्चे जानते हो। भ्रमरी का भी दृष्टांत है। भ्रमरी और ब्राह्मणी राशि मिलती है। तुम विष्ठा के कीड़ों को ज्ञान योग की बू बू कर पतित से पावन बनाते हो। बाप को याद करो तो सतो प्रधान बन जाएंगे। मुख्य है याद, याद करेंगे तो सतो प्रधान बन जाएंगे, अर्थात सतयुग में आ जाएंगे। कछुए का भी दृष्टांत है, इंद्रियों को समेटकर अंतर्मुख हो बैठ जाते हैं। तुमको भी बाप कहते हैं भल कर्म करो फिर अंतर्मुख हो जाओ, जैसे कि यह सृष्टि है ही नहीं, चुरपुर बंद हो जाती है। भक्ति मार्ग में बाहर मुखी बन पड़ते हैं। गीत गाना, यह करना, कितना हंगामा, कितना खर्चा होता है, कितने मेले लगते हैं। भक्ति मार्ग में लगते हैं ना मेले, कथाएं आदि। बाप कहते हैं यह सब छोड़ अंतर्मुख हो जाओ, जैसे कि यह सृष्टि है नहीं। अपने को देखो, हम लायक बने हैं। बाबा कह रहे हैं अपने आप को देखो कि हम इस लायक बने हैं, कोई विकार तो नहीं सताता है। हम बाप को याद करते हैं। बाप जो विश्व का मालिक बनाते हैं, ऐसे बाप को दिन रात याद करना चाहिए। हम आत्मा है, हमारा यह बाप है। अंदर में यह चलता रहे। हम अब नई दुनिया के फूल बन रहे हैं। अक का व टांगर का फूल नहीं बनना है। हमको तो एकदम किंग ऑफ फ्लावर, बिल्कुल खुशबूदार बनना है, कोई बदबू न रहे।
बुरे ख्यालात निकल जाने चाहिए, ठीक है ना, बुरे ख्यालात नहीं होने चाहिए बिल्कुल। माया के तूफान गिराने के लिए बहुत आएंगे। कर्मेंद्रियों से कोई विकर्म नहीं करना है। ऐसे ऐसे अपने को पक्का करना है, अपने को सुधारना है। कोई भी देहधारी को मुझे याद नहीं करना है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो। शरीर निर्वाह अर्थ कर्म भी भल करो, उनसे भी टाइम निकाल सकते हो। भोजन खा भोजन खाते समय भी बाप की महिमा करते रहो। बाबा को याद कर खाने से भोजन भी पवित्र हो जाता है। जब बाप को निरंतर याद करेंगे तब याद से ही बहुत जन्मों के पाप कटेंगे और तुम सतोप्रधान बनेंगे। देखना है कितना सच्चा सोना बना हूं, अपने आप को चेक करना है कि मैं कितना सच्चा सोना बना हूं, अर्थात कितना सतोप्रधान बना हूं। आज कितना घंटा याद में रहा? कुल तीन घंटा याद में रहा, आज दो घंटा रहा। यह तो आज घाटा हो गया, कल तीन घंटे रहा और आज दो घंटे रहा, तो यह तो आज घाटा हो गया। उतरना और चढ़ना होता रहेगा। वो कहते हैं ये होता रहेगा, कभी उतरेंगे कभी चढ़ेंगे। यात्रा पर जाते हैं तो कहाँ ऊंचे कहाँ नीचे होते हैं। तुम्हारी अवस्था भी नीचे ऊपर होती रहेगी। अपना खाता देखना है, मुख्य है याद की यात्रा। भगवानुवाच है तो जरूर बच्चों को ही पढ़ाएंगे, सारी दुनिया को कैसे पढ़ाएंगे? अब भगवान किसको कहा जाए? कृष्ण तो शरीरधारी है, भगवान तो निराकार परमपिता परमात्मा को कहा जाता है। खुद कहते हैं मैं साधारण तन में प्रवेश करता हूं। ब्रह्मा का भी बूढ़ा तन गाया हुआ है। ब्रह्मा का तन कैसा बताया हुआ है? बूढ़ा बताते हैं ना। सफेद दाढ़ी मूछे तो बूढ़े की होती है ना। बूढ़े हुए बाबा जब भी तो उनमें प्रवेश किया शिव बाबा ने। चाहिए भी जरूर अनुभवी रथ, क्योंकि बाबा को भी अनुभवी रथ चाहिए। छोटे रथ में थोड़े ही प्रवेश करेंगे। खुद ही कहते हैं मुझे कोई जानते नहीं। वह है सुप्रीम गॉड फादर अथवा सुप्रीम सोल। तुम भी सौ परसेंट पवित्र थे, अभी सौ परसेंट अपवित्र बने हो। सतयुग में सौ परसेंट प्योरिटी थी तो पीस एंड प्रॉस्पेरिटी भी थी। मुख्य है प्योरिटी। देखते भी हो प्योरिटी वालों को इनप्योर माथा टेकते हैं, उनकी महिमा गाते हैं। सन्यासी लोग या आदि जो होते हैं ना, जो प्योर होते हैं, पवित्र होते हैं, उनको इनप्योर माथा टेकते हैं। सन्यासियों के आ, आ, सन्यासियों के आगे ऐसा कभी नहीं कहेंगे कि आप सर्वगुण संपन्न हो, हम पापी नीच हैं। देवताओं के आगे ऐसे कहते हैं। बाबा ने समझाया है, कुमारी को सब माथा टेकते हैं, फिर शादी करती है तो सबके आगे माथा टेकती है, क्योंकि विकारी बनती है ना। अभी बाप कहते हैं तुम निर्विकारी बनेंगे तो आधा कल्प निर्विकारी हो रहेंगे। आधा कल्प निर्विकारी रहेंगे ना सतयुग त्रेता में। अभी पांच विकारों का राज्य ही खत्म होता है। यह है मृत्यु लोक, वह है अमर लोक। सतयुग क्या है? अमर लोक। और अभी कलयुग क्या है? मृत्यु लोक। अभी तुम आत्माओं को ज्ञान का तीसरा नेत्र मिलता है, बाप ही देते हैं, तिलक भी मस्तक पर देते हैं। अभी आत्मा को ज्ञान मिल रहा है, किसके लिए? तुम अपने को आप ही राज तिलक दो। राज तिलक अपने आप को आप ही देना है। जैसे बैरिस्ट्री पढ़ते हैं तो पढ़कर अपने को आप ही बैरिस्ट्री का तिलक देते हैं। पढ़ेंगे तो तिलक मिलेगा, आशीर्वाद से थोड़े ही मिलेगा। फिर तो सबके ऊपर टीचर कृपा करे सब पास हो जाए। बच्चों को अपने को आप ही राज तिलक देना है। बाप को याद करेंगे तो विकर्म विनाश होंगे और चक्र को याद करने से चक्रवर्ती महाराजा बन जाएंगे। बाप कहते हैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूं। देवी देवताएं डबल सिरताज बनते हैं। देवी देवताओं के डबल होता है ना सिरताज, ताज दो होते हैं, एक पवित्रता का और एक लाइट का। पतित राजाएं भी उन्हों की पूजा करते हैं। तुमको पुजारी राजाओं से भी ऊंच बनाते हैं। जो बहुत दान पुण्य करते हैं तो राजाओं के पास जन्म लेते हैं, क्योंकि कर्म अच्छे किए उन्होंने, अच्छे कर्म किए तो वो राजघराने में जाएंगे, राजाओं के यहाँ जन्म लेंगे। अभी यहाँ तुमको मिला है अविनाशी ज्ञान धन, वह धारण कर फिर दान करना है। यह सोर्स ऑफ इनकम है। टीचर भी पढ़ाई का दान करते हैं, वह पढ़ाई है अल्पकाल के लिए। विलायत से पढ़कर आते हैं, आने से ही हार्ट फेल हो जाते हैं तो पढ़ाई खत्म। यहाँ आए पढ़कर और यहाँ आते ही हार्ट फेल हो गया तो सारी पढ़ाई भी साथ गई, विनाशी हो गई ना। तो ये पढ़ाई क्या हो गई? विनाशी हो गई। मेहनत सारी मुफ्त में गई। तुम्हारी मेहनत ऐसे नहीं जा सकती, लेकिन अभी जो हम पढ़ाई कर रहे हैं वो शरीर के साथ नहीं जाएगी। ऐसे नहीं मृत्यु हो जाएगी तो चली जाएगी। इससे हमें 21 जन्मों की राजाई मिलेगी। तुम जितना अच्छे पढ़ेंगे उतना 21 जन्म तुम्हारी पढ़ाई कायम रहेगी। वहां अकाले मृत्यु होती ही नहीं। कहां पर? सतयुग में। यह पढ़ाई साथ ले जाएंगे। अब जैसे बाप कल्याणकारी है वैसे तुम बच्चों को भी कल्याणकारी बनना है, सबको रास्ता बताना है।
बाबा तो राय बहुत अच्छी देते हैं। एक ही बात समझाओ कि सर्वश्रेष्ठ शिरोमणि श्रीमद् भगवत गीता की इतनी महिमा क्यों है? भगवान की ही श्रेष्ठ मत है। अब भगवान किसको कहा जाए? अब सवाल ये आता है भगवान किसको कहा जाए? भगवान तो एक ही होता है, वह है निराकार, सब आत्माओं का बाप, इसलिए आपस में भाई भाई कहते हैं। जब भी तो सभी बच्चों को क्या कहते हैं आपस में भाई भाई, आत्माएं सभी भाई भाई है। फिर सब ब्रह्मा द्वारा, फिर जब ब्रह्मा द्वारा नई सृष्टि रचते हैं तो बहन भाई हो जाते हैं। इस समय तुम भाई बहन हो तो पवित्र रहना पड़े। यह है युक्ति। क्रिमिनल आई एकदम निकल जाए, संभाल रखनी है। हमारी आंखें कहाँ मतवाली तो नहीं बनी। आंखों की संभाल करनी, ये बाबा हमेशा मुरलियों में कहते हैं। बाजार में चने देख दिल तो नहीं हुई, ऐसे दिल बहुतों की होती है। फिर खा खा भी लेते हैं, बाहर का खा लेते हैं, कुछ भी देखा दिल हो गई खा लिया। ब्राह्मणी है, किसी भाई के साथ जाती है, वह कहते हैं चना खाएगी, एक बार खाने से पाप थोड़ी लग जाएगा। जो कच्चे होते हैं वह झट खा लेते हैं। इस पर शास्त्रों में भी अर्जुन का दृष्टांत है। यह कहानियां बैठ बनाई है, बाकी है सब इस समय की बातें। तुम सब सीताएं हो, तुमको बाप कहते हैं। एक बाप को याद करो तो पाप कट जाएंगे, बाकी और कोई बातें है नहीं। अभी तुम समझते हो रावण कोई ऐसा मनुष्य नहीं है, यह तो विकारों की प्रवेशता हो जाती है तो रावण संप्रदाय कहा जाता है। जैसे कोई कोई ऐसा काम करते हैं तो कहते हैं तुम तो असुर हो, चलन आसुरी है। विकारी बच्चे को कहेंगे तुम कुल कलंकित बनते हो। या फिर बेहद का बाप कहते हैं तुमको हम काले से गो, गोरा बनाते हैं, फिर काला मुंह करते हो। प्रतिज्ञा कर फिर विकारी बन पड़ते हो। यहाँ तो प्रतिज्ञा कर लेते हो फिर वापस विकारों में चले जाते हो, अर्थात विकारी बन जाते हो। काले से भी काला बन जाते हैं, इसलिए पत्थर बुद्धि कहा जाता है। फिर अब तुम पारस बुद्धि बनते हो, तुम्हारी चढ़ती कला होती है। बाप को पहचाना और विश्व का मालिक बने, संशय की बात हो नहीं सकती। बाप है हेवनली गॉड फादर, तो जरूर हेवन सौगात में लाएंगे ना बच्चों के लिए। शिव जयंती भी मनाते हैं, क्या करते होंगे?
बाबा कहते हैं शिव जयंती भी मनाते हैं ना, उस समय क्या करते होंगे? व्रत आदि रखते होंगे। व्रत रखते हैं ना शिव जयंती पर। वास्तव में व्रत रखना चाहिए विकारों का। बाबा कहते हैं व्रत अगर रखना ही है तो विकारों का रखो, विकारों में नहीं जाना है। इनसे ही तुमने आदि मध्य अंत दुख पाया है। अब यह एक जन्म पवित्र बनो। पुरानी दुनिया का विनाश सामने खड़ा है। तुम देखना भारत में 9 लाख जाकर रहेंगे, फिर शांति हो जाएगी। सतयुग में शुरुआती जनसंख्या कितनी होगी? 9 लाख ही होगी ना। और धर्म ही नहीं रहेंगे तो ताल, जो ताली बजे, एक धर्म की स्थापना, बाकी अनेक धर्म विनाश हो जाएंगे। एक आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना होगी, बाकी सभी धर्मों का विनाश हो जाएगा। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अब सुनते हैं aaj ki murli की धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट है अविनाशी ज्ञान धन स्वयं में धारण कर फिर दान करना है। पढ़ाई से अपने आप को स्वयं ही राज तिलक देना है। जैसे बाप कल्याणकारी है वैसे कल्याणकारी बनना है। दूसरा पॉइंट है खाने पीने की पूरी पूरी परहेज रखनी है, कभी भी आंखें धोखा न दे यह संभाल करनी है। अपने को सुधारना है, कर्मेंद्रियों से कोई भी विकर्म नहीं करना है। आज का वरदान है बीज रूप स्थिति द्वारा सारे विश्व को लाइट का पानी देने वाले विश्व कल्याणकारी भव। बीज रूप स्थिति द्वारा सारे विश्व को लाइट का पानी देने वाले विश्व कल्याणकारी भव। विस्तार है बीज रूप स्टेज सबसे पावरफुल स्टेज है। यही स्टेज लाइट हाउस का कार्य करती है। इससे सारे विश्व में लाइट फैलाने के निमित्त बनते हो। जैसे बीज द्वारा स्वतः ही सारे वृक्ष को पानी मिल जाता है, ऐसे जब बीज रूप स्टेज पर स्थित रहते हो तो विश्व को लाइट का पानी मिलता है। लेकिन सारे विश्व तक अपनी लाइट फैलाने के लिए विश्व कल्याणकारी की पावरफुल स्टेज चाहिए। इसके लिए लाइट हाउस बनो, न कि बल्ब। हर संकल्प में स्मृति रहे कि सारे विश्व का कल्याण हो। आज का स्लोगन है एडजस्ट होने की शक्ति नाजुक समय पर पास विद ऑनर बना देगी। अच्छा, om shanti.